तो Hello guys welcome back to your own channel. तो आज का जो वीडियो हमारा pubg mobile के लिए, तो रिसेंटली जो न्यूज़ आ रही थी कि pubg mobile आ रहा है, अब आ रहा है, तब आ रहा है, न जाने कब आ रहा है भाई। इंतज़ार करते करते तो इंसान बुढ़ा हो जाएगा, पर गेम का कोई एक्चुअल पता नहीं चलेगा कि भाई गेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कोई हिंट आया था हल्का सा कि भाई एक क्या कहते हैं टीज़र टाइप में लॉन्च हुआ था, लेकिन उसके बाद भी उसका पता नहीं चल रहा कुछ कि गेम है भी कि नहीं है, कि गेम ज़्यादा टाइम तक आएगा, जल्दी देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं पता चल रहा। कंपनी ने चुप्पी साधी हुई है और एट the end उन उनकी भी कोई गलती नहीं है यार, क्योंकि उन्हें भी काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। हमसे ज़्यादा तो उन्हें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, उन्हें करोड़ों का लॉस हो रहा है डे बाय डे। और गवर्नमेंट जो हमारी अप्रूव करने को तैयार नहीं है एक बार में कि अप्रूवल दे दिया लेकिन लॉन्च के लिए परमिशन नहीं दी, लॉन्च के लिए कोई ग्रीन सिग्नल नहीं मिला, ऐसा उन्होंने खुद क्लियर कर दिया है। और अभी रिसेंटली जो आर्टिकल निकल के आया, आर्टिकल में सीधा सीधा लिख कर लिख दिया, उन्होंने लिखा हुआ है कि मार्च तक भी कोई अप्रूव लॉन्च डेट का कोई लिए कोई ख़ास अप्रूवल नहीं मिलने वाला है मार्च तक। इसका मतलब मार्च तक भी हमें कोई गेम नहीं देखने मिलेगा। तो मतलब जितनी भी रूमर्स आ रही थी सब फेक थी कि पहले नवंबर में आएगा, फिर नवंबर से दिसंबर में पोस्टपोन्ड हो गया, दिसंबर से जनवरी में हो गया, अब जनवरी से मार्च में भी नहीं आ रहा है। साला गेम हो गया कि साइबर पंक हो गया कि डिले होता ही जा रहा है, होता ही जा रहा है, होता ही जा रहा है। ये भी ऐसा ना हो कहीं अगला साइबर पंक को इसी को घोषित कर दिया जाए। जितना डिले साइबर पंक में देखने को मिला था इतना ही डिले हमें फिर इसमें देखने को मिले तो भाई दुनिया का कल्याण हो जाएगा। मुझे प्रॉब्लम इसके डिले होने से नहीं है, मुझे प्रॉब्लम इस चीज़ से है कि भाई जिस जब जिस टाइम पे जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है ना, अगर वो चीज़ उस टाइम पे मिल जाए उसी टाइम पे उसकी एक्यूरेट वैल्यू पता चलती है कि हाँ भाई हाँ इस इसकी भी कुछ वैल्यू है, इसकी भी कुछ हैसियत है। लेकिन अगर टाइम के अपने एक्चुअल टाइम पे वो नहीं आ, नहीं मिलती है वो चीज़, तो बाद में उसकी कोई ज़्यादा कीमत नहीं रह जाती। बाद में वो जस्ट एक ऑर्डिनरी आइटम बन के रह जाता है, ऑर्डिनरी प्रोडक्ट बन के रह जाता है जो आया और चला गया वाला सीन रह जाता है बस, और कुछ नहीं रहता उसमें। क्योंकि जब कोई चीज़ टाइम पे मिल जाए तो ही उसका यूज़ है, अदरवाइज़ तो वो बेकार है। बाद में वो मिल जाए, बाद में वो चाहे उसमें हज़ार फीचर लग के मिल जाए, चाहे कुछ हो जाए, अगर टाइम पे नहीं मिल सका तो बेकार ही है वो, फिर उसका कोई ख़ास यूज़ नहीं है। सीन अब हमारे pubg mobile के साथ चल रहा है, तो मुझे नहीं पता अंदर अंदर गवर्नमेंट क्या सोच रही है या क्या कर रही है, बट मुझे नहीं लगता खुद पर्सनली कि अब pubg mobile जल्दी ही देखने को मिलेगा, क्योंकि जितने भी दूसरे गवर्नमेंट के बैन किए हुए ऐप्स थे वो तक आने की कोशिश कर रहे हैं या नहीं आए या नहीं कर रहे, कुछ पता नहीं उनका, क्योंकि उनमें से कोई ऐप नहीं आया तो pubg mobile का आना भी थोड़ा इम्पॉसिबल टाइप में ही चल रहा है।
सॉफ्टवेयर तैयार है, गेम तैयार है, लॉन्च के लिए भी तैयार है, बट गवर्नमेंट ने ही अप्रूव नहीं किया तो कुछ मतलब नहीं बनता। अब आफ्टर pubg mobile के बाद क्या हुआ, pubg mobile को जैसे ही बैन हुआ कई लोग बड़े खुश हो गए, जैसे कि फ्री फायर वाले हो गए या कॉल ऑफ ड्यूटी वाले हो गए कि भाई हमें भी रिस्पेक्ट मिलेगी। तो भाई ये जो गेम थे ना, इनकी एक अलग ऑडियंस थी, इन्हें एक अलग टाइप के लोग पसंद प्रेफर करते थे हमेशा से ही, इनकी एक अलग कैटेगरी रही रही गेम्स की। बट मैं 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 जिस गेम की कैटेगरी में आता हूँ भाई, मैं तो सिर्फ pubg mobile ही प्रेफर करता हूँ, क्योंकि फ्री फायर मुझे कोई ख़ास पसंद नहीं आता आया, मुझे उसके ग्राफिक्स उतने मज़ेदार नहीं लगे। और दूसरा जो कॉल ऑफ ड्यूटी है, कॉल ऑफ ड्यूटी का जो मोबाइल वर्जन है, कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल, उसकी तो हालत ख़राब है, कसम से हालत ख़राब है। जो कॉल ऑफ ड्यूटी पीसी में है, मॉडर्न वॉरफेयर मॉडर्न वॉरफेयर की सीरीज़ है, उस कॉल ऑफ ड्यूटी की जो सीरीज़ है वो अलग सही में नेक्स्ट लेवल सीरीज़ है। पर जो मोबाइल में दिया उन्होंने अलग अलग अपनी सीरीज़ को जोड़ तोड़ के बना दिया, वो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया। वो मुझे शुरू से ही खेलने में कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं रहा उस गेम को। मेरा एक्चुअल में कॉल ऑफ ड्यूटी तो मुझे पीसी में ही सही लगता है, मोबाइल में सही नहीं लगता। तो ये ये गेम्स जो हैं जो धीरे धीरे करके pubg mobile को रिप्लेस करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर pubg mobile टाइम पे नहीं आता है तो भी एक टाइम ऐसा आएगा कि pubg mobile को ये गेम रिप्लेस कर जाएंगे ईजिली। क्योंकि तुमने देखा होगा फ्री फायर की ग्रोथ काफ़ी बड़ी हुई है। तो मैं तो यही लगता है कि मैं ये मैं ये नहीं कहता कि मैं फ्री फायर को हेट कर रहा हूँ या फिर pubg mobile को ज़्यादा पसंद करता हूँ। मैं बस अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूँ कि pubg mobile मुझे पसंद था, तो ऐसे उसे देखने वाली भी एक ऑडियंस थी और फ्री फायर को देखने वाली भी एक ऑडियंस है, वो भी इंडिया में ही है। ये तीनों जितने हर टाइप के ऑडियंस इंडिया में अवेलेबल है। इंडिया कोई छोटी कंट्री नहीं है, है नहीं? तो वही बात है। मैं ये नहीं कहता कि तुम जाके हेट फैलाओ कि फ्री फायर खेल रहा है तो तू बेकार खेल रहा है, तू ये वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ नहीं है। मैं बस इस चीज़ को देख के ज़्यादा कंसर्न हूँ कि जब pubg mobile आया था, pubg mobile की वजह से ही इंडिया में ई स्पोर्ट्स का चलन चला था, थोड़ा सा ई स्पोर्ट्स आगे बढ़ा था। और जो ई स्पोर्ट इंडिया में चल रहा है उसके पीछे जो हाथ है, मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं उसके पीछे भी जो इंडिया में ई स्पोर्ट स्टार्ट हुआ है, सही से सही से जो इंडिया में ई स्पोर्ट स्टार्ट हुआ है उसके पीछे भी pubg mobile का ही हाथ है। क्योंकि pubg mobile का हाथ रहेगा हमेशा से, क्योंकि pubg mobile जब आया ना तो उसकी वजह से ही स्पोर्ट्स इंडिया में प्रॉपर तरीके से स्टार्ट हुए। उससे पहले भी क्लैश ऑफ क्लैंस के वगैरह टूर्नामेंट होते थे, बट कितने ही लोग जानते हैं कि क्लैश ऑफ क्लैन के टूर्नामेंट होते थे, हैं? कमेंट सेक्शन में बताना मुझे कि कितने ही लोग जानते थे कि क्लैश ऑफ क्लैन के टूर्नामेंट होते थे। मुझे तो पता था, लेकिन मुझे कोई खास इंटरेस्ट नहीं लगता था, क्योंकि पचास लोगों का पहले क्लैन बनेगा, फिर उसके बाद उसमें काम चलेगा, तब वो धीरे धीरे हम अपना बेस इम्प्रूव करेंगे, तब हमारा बेस मैक्स होगा, तब जाके हम टूर्नामेंट में हिस्सा लेंगे। ये बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग काम लगता था। pubg mobile में तो फिर भी हार्ड वर्क है, उसमें तो टोटल स्ट्रेटजी और टैक्टिक्स वाला गेम है और कुछ भी नहीं है उसमें। तुम्हारे जितने ज़्यादा प्लेयर अनलॉक होंगे उतना ही तुम पावरफुल बनोगे। क्लैश ऑफ क्लैन में तो यही सीन है। और मुझे कुछ खास मज़े मज़ा भी नहीं आया उसमें, कोई कुछ खास अच्छा भी नहीं लगता मुझे। अब मैंने वो खेला क्लैश ऑफ क्लैन काफ़ी एक डेढ़ साल खेला था। आ जाने के बाद मैंने उसे भी उस pubg mobile पे ही स्विच कर लिया था। मुझे बाद में उस गेम की तरफ मैंने फिर मुड़ के नहीं देखा। इसलिए मैं ई स्पोर्ट्स का ना जो कहीं ना कहीं थोड़ा भी हाथ है, ई स्पोर्ट्स इंडिया में जितना भी स्टार्ट हुआ है, ई स्पोर्ट स्टार्ट होने के बाद ई स्पोर्ट्स तो सेकेंडरी है। pubg mobile जब इंडिया में आया तो उसकी वजह से कई क्रिएटर जो नीचे दबे हुए थे, जिनका कोई वीडियो सर्च में नहीं आता था, उन वो क्रिएटर ऊपर आए, क्योंकि उन्होंने काफ़ी बढ़िया कंटेंट बनाया, उस पर काफ़ी बढ़िया कंटेंट निकल गया है, काफ़ी बढ़िया। और भाई जो बंदा ये कहता है ना कि हर हर गेम में से कंटेंट निकालना ज़रूरी होता है, इस क्रिएटर का काम होता है हर हर गेम में से कंटेंट निकालना, तो भाई उसके लिए मैं एक चीज़ ज़रा ये बोल दूँ कि भाई तुम खुद के हिसाब से नहीं चल सकते यूट्यूब पे, तुम खुद के हिसाब से नहीं चल सकते, तुम्हें ऑडियंस के हिसाब से चलना पड़ता है। तुम तभी ज़्यादा लंबे टाइम तक टिकते हो, नहीं तो तुम्हारा जल्दी सफाया हो जाता है यूट्यूब पे। ऑडियंस जो है ना मेन रोल प्ले करती है। सपोज़ तुमने कोई वीडियो पब्लिश कर दी और तुमने वीडियो पब्लिश कर दी, फिर उसके बाद तुमने देखा कि उस वीडियो पे हेट्स हेट डिसलाइक्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, तो जो तुम अगली नेक्स्ट वीडियो पब्लिश करोगे तो तुम वो भी उसी टाइप से बनाओगे जिस टाइप से ये बनाई थी? नहीं ना, वो तुम पब्लिक के हिसाब से बनाओगे ना कि जैसा वो चाहती है और जैसा वो देखना चाहती है उसी हिसाब से ना। एट the and तुम खुद पब्लिक के ख़िलाफ़ खड़े होके कैसे बना सकते हो, कि कैसे उन पे अपनी मर्ज़ी थोप सकते हो वाली बात है कि वो सिर्फ तुम्हें देखना पसंद है तो मतलब दूसरे को भी खेलना पसंद है, ऐसा नहीं हो सकता ना। और एक एक ये एक ये चीज़ बता रहा हूँ कि मैं पब्लिक को भी ये चीज़ समझनी चाहिए कि भाई जो चीज़ तुम्हें पसंद है वो चीज़ ज़रूरी नहीं क्रिएटर को भी पसंद हो, कि भाई दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना चाहिए हमेशा। तो ये यही सीन हुआ कि मैंने ये नहीं चाहता कि मैं कि तुम क्रिटिसिज्म फैलाओ या कोई भी किसी को भी जाके कोसो कि भाई तुम ये गेम खेल लो है। नहीं भाई, तुम्हें गेम सभी ट्राई करने चाहिए, ट्राई करने चाहिए, ठीक है, यूँ नहीं कि परमानेंट बना लेने चाहिए। तुम्हें सभी गेम ट्राई करने चाहिए, उसमें कोई इशू नहीं है। सबसे काफ़ी सही है कि नई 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 चीज़ें ट्राई करोगे, नया नया नॉलेज मिलेगा, नई नॉलेज मिलेगी तो तुम्हें आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, काफ़ी इंप्रूवमेंट होगा धीरे धीरे करके, है नहीं, तुम्हें नई चीज़ सीखने को मिलेगी। तो ऐसे कर करके जब इन इन चीज़ों से छाँट छाँट के कई छोटे छोटे क्रिएटर्स ने काफ़ी बढ़िया बढ़िया कंटेंट बना के दिया, काफ़ी बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स दिखे हमें pubg mobile के, जिन्हों जिन्होंने ई स्पोर्ट्स में करियर बनाया, जो कि अभी यूट्यूब पे भी हैं। pubg mobile का वापस आना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि pubg mobile का इसीलिए वापस आना ज़रूरी है क्योंकि भाई तुम्हें हमें नहीं भूलना चाहिए कि जो क्रिएटर pubg mobile की वजह से ऊपर उठे हैं उन्हें नहीं भूलना चाहिए कि वो कैसे ऊपर आए, कैसे उन्होंने किस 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 गेम का सहारा लिया, कैसे उस गेम ने उस, उनके, अगर वो गेम ना आता एक बार को तो हमारा ई स्पोर्ट्स जो है कहीं नहीं जाता, वो वैसा का वैसे ही चलता रहता, हम वैसे ही धक्का गाड़ी चलते रहते। वो नहीं आता, अब जाके कोई गेम आता, लेकिन वही है कि वो आया तो उसकी वजह से एक थोड़ी सी इंडिया में ई स्पोर्ट्स आया, ई स्पोर्ट्स के नाम पे गेमिंग कम्युनिटी ग्रो हुई और वैसे काफ़ी चेंजेस आए हमारे कहते हैं गेमिंग में। कई कई पेरेंट्स के क्रिटिसाइज़ करते थे अपने बच्चों की तो गेम खेलता है वगैरह वगैरह, उन, उनकी थिंकिंग भी चेंज हुई धीरे धीरे करके। धीरे धीरे लोग सोच गेमिंग पे ज़्यादा अट्रैक्ट हुए, गेमिंग के लिए ज़्यादा, गेमिंग के लिए ज़्यादा सीरियस हुए, गेमिंग को एक कैरियर समझने लगे। और कई लोगों ने सिर्फ pubg mobile के लिए डेडिकेटेड गेमिंग स्मार्टफोन खरीदे, जिन्होंने हार्ड वर्क किया, जिन्होंने मेहनत की, जिन स्ट्रीमर्स ने मेहनत की, जिन्होंने टूर्नामेंट में जाने के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे छः छः महीने की, day to night twenty four, सोलह सोलह सत्रह सत्रह घंटे की प्रैक्टिस कर रहे थे, जिन लोगों ने घर से लड़ाई झगड़ा करके पैसे मांगे थे और क्या कहते हैं स्मार्टफोन लिया था। अब प्रॉब्लम उनके लिए है ना, तो भाई उनके बारे में भी सोचना चाहिए ना। तो एट द एंड कहते हैं कि इंडिया ग्रो होगा, भाई ऐसे ग्रो नहीं हो सकता, क्योंकि जिस बंदे ने अपने पेरेंट्स से झगड़ा करके स्मार्टफोन लिया है तो उसका तो भाई बुरा ही हाल होगा ना। उसके पेरेंट्स उसे कभी नहीं आगे बढ़ने देंगे, क्योंकि भाई देखो जिस चीज़ के लिए मेहनत कर रहा था वही चीज़ ख़त्म हो जाएगी। चलो मैं एक एग्जांपल देता हूँ छोटा सा, तुम खुद समझना। तुम पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, तुम पढ़ाई कर रहे हो, तुम टेंथ में फ़ेल हो गए, तुम टेंथ में दूसरी बार भी फ़ेल हो गए, तुम तीसरी बार भी फ़ेल हो गए, तो क्या वो चौथी बार भी तुम्हें पढ़ने के लिए भेजेंगे? नहीं भेजेंगे। वो तुम्हें दो तीन मौके देंगे, उसके बाद कुछ भी नहीं होगा, जस्ट सब ओवर हो जाएगा। क्योंकि भाई वो जानते हैं कि तुम्हारा पढ़ाई में मन नहीं है, तुम्हें पढ़ाना बेकार है, क्योंकि तुम पढ़ नहीं सकते, तुम वो काम नहीं कर सकते। तो सेम यही चीज़ है कि वो वो ये चीज़ समझ जाएंगे कि तू इसमें नहीं कुछ कर सकता, क्योंकि ये परमानेंट नहीं है, ये टेम्परेरी चीज़ें हैं। उन्हें, उनकी थिंकिंग ऐसी बन जाती है पेरेंट्स की कि अगर एक बार को गेम ना आया तो उसके ऊपर की हुई प्रैक्टिस, उसके ऊपर लगाया हुआ प्रॉपर टाइम सब वेस्ट हो जाएगा, टोटली सब वेस्ट हो जाएगा। तो ऐसे लोग कहाँ जाएंगे बताओ। तो मैं ये चीज़ समझ नहीं आती कि अब इनका क्या होगा। जो ई स्पोर्ट्स प्लेयर हैं, जो ई स्पोर्ट्स में करियर बनाने की सोच रहे थे, उनका क्या होगा, ये सोचने वाली बात है। तो बस यही था, मेरी थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन थी, फ्रस्ट्रेशन कम हो गई मेरी। जाते जाते हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करते हुए जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata, see you.